नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम जानेंगे कि उद्योग आधार क्या है, उद्योग आधार पे अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो क्या आपको बेनिफिट मिलेगा और साथ ही उद्योग आधार में कौन-कौन से लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करने में क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और किस प्रकार आपको रजिस्ट्रेशन करना है, इसकी पूरी प्रक्रिया आपको लाइव डेमो के साथ आपको दिखाने वाले हैं ताकि आपको उद्योग आधार का सर्टिफिकेट लेने में किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो। video को आप अंत तक देखिएगा पूरी प्रक्रिया समझने के लिए। सबसे पहले समझते हैं कि उद्योग आधार है क्या। देखिए, उद्योग आधार खासकर वैसे लोगों के लिए काफ़ी ज़रूरी सर्टिफिकेट होता है जो किसी भी प्रकार का शॉप चलाते हैं। अगर मान लीजिए आप साइबर कैफे का ही दुकान चलाते हैं, किराना दुकान चलाते हैं, मेडिकल दुकान चलाते हैं, किसी भी प्रकार का आप शॉप चलाते हैं तो उसका एक सर्टिफिकेट लेना होता है, जिसको उद्योग सर्टिफिकेट यानी उद्योग आधार पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। वो सर्टिफिकेट अगर आप ले लेते हैं तो इसका फ़ायदे क्या-क्या होगा समझिए। फ़ायदे अनेक है। अगर आपका करेंट अकाउंट नहीं है तो आप करेंट अकाउंट ले सकते हैं, आप अपना उद्योग आधार का सर्टिफिकेट दिखाकर लोन ले सकते हैं, आप अपना उद्योग आधार का सर्टिफिकेट दिखाकर। ऐसे बहुत सारे फैसिलिटी है, जैसे मुख्यमंत्री उद्यमी योजना जब आती है तो इसमें भी उद्योग आधार का सर्टिफिकेट आपसे गवर्नमेंट मांगती है कि आप सर्टिफिकेट दिखाइए कि आपका उद्योग किस प्रकार का है। तो उद्योग आधार का रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जो है बहुत ही सिंपल किया गया है गवर्नमेंट द्वारा। इसमें कोई भी लोग आवेदन कर सकते हैं जिनके पास Aadhaar card, mobile number, email ID और पासबुक है। तो ध्यान रखिएगा, आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है वो ज़रूरी होता है, वो एक्टिवेट होना चाहिए, तभी आप उद्योग आधार पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए लैपटॉप के स्क्रीन पर चल के आपको पूरी प्रक्रिया समझाते हैं उद्योग आधार के बारे में, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे एन आई सी कोड आपको निकालना अपने संस्था का, ये पूरी प्रक्रिया आपको हम डिटेल में समझाने की कोशिश करेंगे। video को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी इस तरह का अपडेट हो आपको मिल सके। और साथ ही इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना मत भूलिए, Online Update STM से इंस्टाग्राम है, और Telegram Group को भी ज्वाइन करिए ताकि ये जो सोशल मीडिया है उस पर जो भी अपडेट होता है मैं सबसे पहले शेयर कर देता हूँ।
सबसे पहले आपको आना होगा इनका ऑफिशियल Website पे उद्योग आधार के। इस Website पे आने के लिए गूगल ओपन करेंगे, गूगल में सर्च करेंगे online update S T M dot com, इस Website पे आ जाएंगे। यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको सर्च करना उद्योग आधार, सिर्फ आपको लिखकर सर्च कर देना। जैसे उद्योग आधार लिखकर सर्च करेंगे इस प्रकार का एक पोस्ट मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे या नहीं तो video डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस Website पे आ जाएंगे। इस Website पे आने के बाद यहाँ पे सारी जानकारी को बताई गई कि उद्योग आधार क्या है, इसमें रजिस्ट्रेशन करने से आपको क्या फ़ायदे हैं, इसका उद्देश्य क्या है, क्या-क्या दस्तावेज लगते हैं, रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, और क्या इसका उद्देश्य होता है, ये पूरी प्रक्रिया और रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसकी भी पूरी प्रक्रिया आपको यहाँ पे बताई गई है। तो ये सारी जानकारी आप आकर यहाँ से पढ़ सकते हैं और आपके मन में किसी भी प्रकार की कन्फ्यूजन है तो वो सारे प्रश्नों का जवाब आपको यहाँ पे दी गई है, आप आकर सारा डिटेल पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आएंगे तो उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन के लिए एक लिंक मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। आप डायरेक्ट आ जाएंगे रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास जो भी आधार नंबर है आप अपना आधार नंबर डालेंगे और आधार कार्ड पे जो भी आपका नाम है वो नाम यहाँ पे डालना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी, आपको इस वाले पे क्लिक करना है।
जो भी नंबर आपका आधार से लिंक होगा उसका चार डिजिट दिखाएगा और उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद एक ऑप्शन मिलता है वैलिडेट का, वैलिडेट वाले पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपका आधार ऑथेंटिकेशन जो है सक्सेसफुल हो जाता है। अगला जो डिटेल है पैन वेरिफिकेशन का। पैन वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे देखिए जो भी आपका संस्था है, ऑर्गेनाइजेशन है, पहले उसका टाइप आपसे पूछा जाएगा कि अगर मान लीजिए वो आपका खुद का है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है
आपको फर्स्ट ऑप्शन ही मिल जाता है प्रोपराइटर का, यानी एकल का स्वामित्व का, आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए ये संस्था पार्टनरशिप में आप चला रहे हैं, कोई बिजनेस चला रहे हैं, तो आप ये भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सहकारी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, ये सारा ऑप्शन आपको मिलता है। ट्रस्ट है, सोसाइटी है, जो भी है आप अपने अनुसार सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका खुद का बिजनेस है तो आप यहाँ पे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपका पैन नंबर है वो पैन नंबर डालेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है पैन वैलिडेट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ डिटेल आपसे पूछा जाएगा पैन के अनुसार, जैसे जो भी आपने पैन नंबर दिया है, अगर आपने आईटीआर फाइल भरा था प्रीवियस ईयर तो उन्नीस बीस में, तो आप यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास जीएसटी है तो यस करें, अन्यथा यहाँ पे नो करें। अगर यस करेंगे तो जो भी जीएसटी नंबर होगा आपको आगे डालना होगा, अगर नहीं है तो यहाँ पे सीधे आपको नो पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है उद्यमी रजिस्ट्रेशन का, जिसमें फाइव नंबर में देखेंगे तो जो भी इंटरप्राइजेज यानी जिनका भी आधार पैन पे जो नाम होगा वो नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है और यहाँ पे एक ईमेल आईडी आपको फिलअप करना है। सीधे आप आ जाएंगे आठ नंबर में। यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आपका कैटेगरी कौन सा, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जेंडर आपको सेलेक्ट करना है कि ये जो आवेदन आप दे रहे हैं वो पुरुष है या महिला है। उसके बाद अगर वो विकलांग है जिनका आवेदन कर रहा है, दस नंबर में पूछा जा रहा है तो है तो यस करें, अन्यथा यहाँ पे नो का ऑप्शन है, नो पे क्लिक करेंगे। जब नीचे आएंगे ग्यारह नंबर में आपसे पूछा जा रहा है कि उद्यम का नाम यानी जो भी इंटरप्राइजेज है, यानी जो भी शॉप है, जो भी दुकान आप खोल रहे हैं या जो भी संस्था है उसका जो भी नाम होगा उनका नाम यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे इकाई का नाम आपसे पूछा जाता है यानी यूनिट नेम पूछा जा रहा है। अब यूनिट नेम में जो दुकान का आपका नाम है वही नाम को जो ऊपर डालेंगे उसको ही कॉपी करना है, यूनिट नाम में उसको ही डालना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है ऐड यूनिट, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका जो यूनिट का नाम है यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे, जो भी आपने यूनिट सेलेक्ट किया था यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो ये नाम आएगा, इसको आप सेलेक्ट कर लेना। फिर नीचे आएंगे, जो भी आपका जो एड्रेस है, आपका जो भी बिजनेस का एड्रेस है आप एड्रेस डालेंगे, जैसे फ्लैट, डोर, ब्लॉक नंबर जो भी होगा यह डाल सकते हैं। अगर मानिए ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो ये नहीं है तो आप यहाँ पे वार्ड नंबर भी आप जो है मेंशन कर सकते हैं, अन्यथा इस डिटेल को जो है आप छोड़ भी सकते हैं, जहाँ पे रेड मार्क नहीं लगा वो छोड़ सकते हैं। उसके बाद जो भी नाम है बिल्डिंग का, जहाँ पे आपका शॉप है वो नाम डालेंगे, विलेज डालेंगे, ब्लॉक डालेंगे, उसके बाद जो भी गली है, लेन है वो डालेंगे, सिटी डालेंगे, पिन कोड डालेंगे और जिस स्टेट में भी आपने बिजनेस शुरुआत किया है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद जिस भी ज़िले में वो बिजनेस चल रहा है आपका तो उसको सेलेक्ट करना है। एड्रेस डालने के बाद एक ऑप्शन मिलता है ऐड प्लांट, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे, आपका जो एड्रेस होगा शॉप का इस प्रकार देखने को मिलेगा। एड्रेस में अभी भी कोई गलती है तो आप डिलीट करके फिर से ऐड कर सकते हैं। फिर नीचे आएंगे तेरह नंबर में आपका जो भी ऑफिस है उसका जो भी पता है आप यहाँ पे डालेंगे। अगर मान लीजिए आपका जो शॉप है वहीं पे आप रहते हैं, वही आपका ऑफिस है, तो वही एड्रेस आप यहाँ पे भी फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप बिहार के जो एड्रेस दिए हैं वो इंडस्ट्रियल एरिया से अगर आप आते हैं तो येस करें, अन्यथा यहाँ पे नो पे क्लिक रहने दें। चौदह नंबर कॉलम में आएंगे तो पिछले ई एम टू या यू ए एम पंजीयन संख्या यदि कोई है तो आप डालें, अन्यथा नहीं डालें। यानी इससे पहले अगर आपने कभी भी यू ए एम रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आपको होगा, नहीं तो यहाँ पे एन ए वाले को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आगे आएंगे। पंद्रह नंबर कॉलम आपसे पूछा जा रहा है बिजनेस सेलेक्ट किए, उस बिजनेस को आपने कब स्टार्ट किया है वो डेट आप यहाँ पे इस प्रकार डाल सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने साल दो हज़ार बाईस में ही स्टार्ट किया है तो ये सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस दिन यहाँ पे आपसे बी में पूछा जा रहा है कि जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो उस समय आपका बिजनेस स्टार्ट हो चुका है तो आप पेश करें, नहीं हुआ है तो यहाँ पे नो करें, और कब करेंगे वो डेट यहाँ से आप हट जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। एस करेंगे तो यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे बी नंबर में आप देखेंगे पूछा जा रहा है कि क्या जो भी बिजनेस आपने सेलेक्ट किया वो शुरू हो चुका है, तो यहाँ पे एस करना है, नहीं हुआ है तो नो पे आप सेलेक्ट करेंगे। तो हुआ है तो जो भी डेट है, जिस डेट को आपने बिजनेस शुरुआत किया है वो डेट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे सोलह नंबर कॉलम में आपको बैंक डिटेल आपसे पूछा जाएगा। सबसे पहले देखिए बैंक का नाम पूछा जाएगा कि किस बैंक में आपका अकाउंट है, वो डिटेल आपको यहाँ पे बताना है, उसका आईएफएससी कोड क्या है वो बताना है, अकाउंट नंबर आपका क्या है वो बताना है। उसके बाद सत्रह नंबर में देखेंगे जो भी आपने सर्विस सेलेक्ट किया, जो भी बिजनेस आपने सेलेक्ट किया, उस बिजनेस में आप किस प्रकार का काम करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग यानी किसी भी चीज़ का निर्माण अगर आप करते हैं तो आप यहाँ पे ये सेलेक्ट करेंगे, अगर आप सेवा देते हैं तो यहाँ पे ये सेलेक्ट करेंगे। निर्माण का मतलब हुआ कि अगर मान लीजिए कुछ फैक्ट्री का अगर आपने बैठाया है, उस फैक्ट्री में अगर कोई सामान आप बनाते हैं तो ये मैन्युफैक्चरिंग का आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप किराना दुकान किए हैं तो वहाँ पे आप सेवा देते हैं, कोई लोग आते हैं तो वहाँ से आपसे सामान ले जाता है, तो उस स्थिति में यहाँ पे सेवा आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप बनाते हैं तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सत्रह नंबर में पूछा जा रहा है कि जो भी आपने सेवा सेलेक्ट किया था उसके अकॉर्डिंग कि ये जो सेवा है नॉन ट्रेडिंग है यानी गैर व्यापारिक है या व्यापारिक है, तो जिस भी अनुसार का है आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अठारह नंबर कॉलम में जब आप आएंगे, अब मेन आता है अठारह नंबर भरना। अठारह नंबर थोड़ा सोच समझ के भरना है। अगर यहाँ पे मिस्टेक करेंगे तो ये सर्टिफिकेट आपका इशू हो भी जाएगा तो किसी काम का नहीं रहेगा, क्योंकि जो काम एक्चुअल में आपका है वही एन आई सी कोड सेलेक्ट करना है। अब जैसे में आपको कैसे सेलेक्ट करना है, अगर मान लीजिए आपका किसी भी प्रकार का शॉप हो सकता है, अगर मान लीजिए आपका मेडिकल का शॉप है तो आप यहाँ पे मेडिकल, जैसे मेडिकल के लिए हमको बनाना तो मेडिकल सेलेक्ट करेंगे। अब मेडिकल में भी बहुत प्रकार का मेडिकल है, जैसे होलसेलर है, रिटेलर है, किस प्रकार का वो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। रिटेलर सेल करते हैं या होलसेलर है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एक और समझ लीजिए किसी का अगर मान लीजिए साइबर कैफ़े का ही दुकान है तो साइबर आप इस प्रकार लिखेंगे तो यहाँ पे साइबर कैफ़े का आ जाएगा। इस प्रकार आपको ऑटोमेटिक ये सारा डिटेल, जैसे ये जो कोड है N I C two digit code ये और फोर डिजिट कोड और फाइव डिजिट कोड ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ऐड एक्टिविटी आपको सेलेक्ट कर देना है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जिस भी प्रकार का आपका बिजनेस होगा सिंपली आप बिजनेस का अपना एक बार नाम आप लिखेंगे यहाँ पे तो ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस चीज़ को खास ध्यान रखिएगा, जिस भी अनुसार का आपका बिजनेस होगा उसी अनुसार का यहाँ पे आप जो है उस काम को सिलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिक ये सारा डिटेल आ जाएगा। और यहाँ पे ऐड एक्टिविटी को सिलेक्ट करेंगे, ये सिलेक्ट हो जाएगा। नीचे आना है, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है उन्नीस नंबर में कि जो भी शॉप है उस पर कितने आदमी जो है नियुक्त आपने किया है। जैसे अगर मान लीजिए आपने चार स्टाफ रखा जिसमें पुरुष की संख्या अगर दो है तो यहाँ पे दो सेलेक्ट करिएगा। स्त्री का संख्या अगर वहाँ पे है जितना भी तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करिएगा। अन्य भी कोई लोग है तो करेंगे, नहीं तो इसको छोड़ना है। टोटल मेंबर यहाँ पे तीन दिखाई दे देगा। बीस नंबर कॉलम थोड़ा सा ध्यान से भरिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो भी लोग इनकम टैक्स पे करते हैं, जो बिजनेस के लिए अगर आप मान लीजिए बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस का जो भी टर्नओवर है उससे रिलेटेड अगर मान लीजिए आप इनकम टैक्स पे करते हैं तो यहाँ पे आप बताएंगे कि कितना का इनकम टैक्स आप पे करते हैं। अगर मान लीजिए कोई लोग जो है दो लाख इनकम टैक्स पे करते हैं, दो लाख का फाइल भरते हैं तो यहाँ पे दो लाख सेलेक्ट करेंगे। और आपका जो भी बिजनेस है स्टार्टिंग करने के लिए कितना पूंजी आपने लगाया था वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आप इक्कीस नंबर में टर्नओवर आपका बिजनेस का पूछा जा रहा है। अगर मान लीजिए आपका बिजनेस जिस भी अनुसार का, अगर मान लीजिए दो लाख, तीन लाख, एक लाख का टर्नओवर है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे टर्नओवर आपका सिलेक्ट होगा। किसी का अगर मान लीजिए इनकम टैक्स पे नहीं करते तो ये ऊपर वाला जो कॉलम है इसमें आपको सिंपली जीरो लिख कर आगे बढ़ना है और जो बिजनेस का टर्नओवर है वो आपको यहाँ पे बता देना है। उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद बाईस नंबर कॉलम आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप सरकारी ई गवर्नमेंट का जो मार्केट है उस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए सहमत है, तो आपको यस करना है। इसमें भी आपसे वही पूछा जा रहा है कि क्या आप T R E D S portal पे जो पंजीयन होगा उससे सहमत है तो यस कर दीजिए। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सबमिट एंड गेट ओटीपी का, आपको इस वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप श्योर है जो डिटेल आपने दिया है वो सही है, तो यहाँ पे ओके वाले पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया था उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है इस बॉक्स में डालना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है फाइनल सबमिट का, आप फाइनल सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप फाइनल सबमिट पे क्लिक करते हैं इस प्रकार का एक ऑप्शन आएगा, thank you for visiting Udyami registration portal, और इस प्रकार एक आपको रेफरेंस नंबर मिलेगा। इस रेफरेंस नंबर को आपको सिंपली कॉपी कर लेना है। इसको कॉपी यहाँ से करने के बाद फिर से इस Website पे आएंगे। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन वाले पे जब क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे प्रिंट वेरीफाई का। जब इस पे आएंगे तो यहीं पे आप जो है अपना सारा काम कर सकते हैं। यहीं से अपना जो उद्यमी सर्टिफिकेट है कुछ दिन बाद जब इस पर क्लिक करेंगे जो भी रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा उस नंबर को यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद जो भी मोबाइल नंबर आपने दिया था वो नंबर डालेंगे। उसके बाद ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे कि किस माध्यम से डाउनलोड करना चाहिए। ओटीपी पूछेगा कि ईमेल पे अनवाना है या मोबाइल नंबर पे, जिस पे भी अनवाना है उसको सिलेक्ट करेंगे, ओटीपी डालेंगे। एक ऑप्शन मिलता है वैलिडेट एंड ओटीपी प्रिंट का, इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार आपका जो सर्टिफिकेट है इशू हो जाता है। इस सर्टिफिकेट को आप यहीं से प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करके आप अपने शॉप पे लगा सकते हैं। तो इस प्रकार बड़े ही आसानी से उद्यमी आधार रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जो है बड़े ही आसानी से आप कर सकते हैं, जिसका पूरी प्रक्रिया हमने आपको इस video में बताया। किसी भी प्रकार की आपको डाउट है आप हमारे Website पे आकर सारी जानकारी को रीड कर सकते हैं, जिसको हमने पूरे बारीकी से हिंदी में बताया है। आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। इसके अलावा भी कोई डाउट है आप हमें कमेंट कर सकते हैं। विशेष जानकारी के लिए आप हमें इंस्टाग्राम Online Update STM पे मैसेज कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। सारा कंफ्यूजन आपको वहाँ भी हम दूर कर देंगे। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।